छोटे से दिखने वाले चिया के बीज असल में गोडों को और पोशक तत्व का खाजाना है यह शारिदिक रूप से स्वस्त रखने के साथ साथ के बिमारियों के लक्षडों को कम करने में भी मदद करते हैं ऐसे में चिया के बीज को छोटा पैकिक बड़ा धमा का कहना गलत नहीं होगा, इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको चिया के बीज के फायदे, पोश्चक तत्व और उसके नुकसान के बारे में बताने वाले हैं, अगर आप लोगों को चिया के बीज के बारे में जानना है, तो आप लोग की इस वीडियो को लास्ट तक जरूर चिया के बीज में विटामिन्स और मिनरल्स, चिया के बीज में भरपूर मात्रा में कैल्शियम, आइरन, मेगनीशियम, फासफोरस, पोटेशियम, सोडियम, जिंक, कॉपर, मेगनीज, सेलेनियम, विटामिन C, थाइमिन, राइबोफलोविन, नियासिन, फॉलेट, विटाम तत्व पाय जाते हैं आप बात करते हैं चिया के बीज के फायदों के बारे में वेट लोस्ट करने में फायदे मन ऐसे लोग जो मोटापे की समस्य से परेशान है और बढ़ते हुए वजन को नेंदरित करने का प्रियास कर रहे हैं उनके लिए चिया के बीज बहुती जादा फायदे मन होते हैं सुभा के समय अपने नाश्ते में दो चमत चिया के बीज आपके वजन को कंट्रोल करने में और बढ़ते हुए वजन को घाटाने में बहुती जादा फायदे मन साबित हो सकते हैं इसका सेवन करके आप लोग जोडियम अच्छी मातर में पाया जाता है जिसकी वजह से आपका दिल हमेशा स्वस्त रहता है और आपके जो दिल की ब्लोकेज जो नसे होती है उन्हें भी खोल देता है दातों और हड्डियों को मजबूत बनाने में फायदे मन्द चिया के बीज के अंदर अच्छी मातर में केल्शियम पत्व पाया जाता है इसके सेवन से आपके दात और हड्डियां बहुत अच्छी तरह से मजबूत होती है अगर आपके शरीर में ये जोडों में दर्द रहत है तो आप लोग चीया के बीच का सेवन करना आज सही शुरू कर दे और एक हफते के अंदर आप लोग इसका अच्छा ενस दे पूम कर देता है और आपके शरीर में अच्छे कोलेस्टोल को बढ़ाता है और इसके अंदर ओमेगा 3 fatty acid भी होता है जो आपके शरीर में जमा हुआ कोलेस्टोल को आसानी से बाहर निकाल देता है और आपको कोलेस्टोल क्योंकि इसके अंदर फाइबर, unsaturated fat, fatty acid, anti oxygen तत्व बहुत अच्छी मात्रा में पाए जाते हैं जिसके वजह से आपके शरीर में इंसुलीन बनने की जो मात्रा है वो सही होने लगती है और आप लोगों का diabetes नेंतरित होने लगता है इसके अलावा यह हाई blood pressure की समस्या में भी बहुत ही जादा फाइदिमंद होते हैं कबज की समस्या में फाइदिमंद चिया के वीज कबज की समस्या में बहुत ही जादा फाइदिमंद होते हैं अगर आप लोगों को कबज से सम्मंदित कोई समस्या है जैसे की gas, अपज, बदहजमी और भी कही तरह की समस्या है तो आ इसके अंदर phytochemicals, anti-oxygen जैसे तत्व पाये जाते हैं जो cancer cell से लड़ने में बहुत ही जद़ फायदिमंद होते हैं और आप लोगों को हमेशा cancer मुक्त बनाए रखते हैं एनरजी बढ़ाने में फायदिमंद अगर आप लोगों का शरीर हमेशा ठका ठका रहता है आप लोगों के शरीर में जान नहीं रहती है जिसकी वजह से आप लोग अपने काम पर अच्छी तरह से फोकस नहीं कर पाते हैं और अपना काम भी नहीं कर पाते हैं इन समस्याओं से anti-inflammatory गुल पाय जाते हैं और उसके अलावा omega 3 fatty acid जैसे गुल पाय जाते हैं अगर किसी व्यक्ति के शरीर में किसी भी धरा की सूजन है उससे भी छुटकारा पाने के लिए आप लोग चिया के बीच का 7 कर सकते हैं नीद की समस्या में फायदिमन अगर किसी व्यक्ति को एनिद्रिया की समस्या है रात के समय वे हैं अच्छी तरह से नहीं सो पाता है कितनी भी कोशिश कर ले अच्छी तरह से नीद नहीं आपाती है इस समस्या से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के लिए आप लोग चिया के बीज का सिवन कर सकते हैं एक सोध में ये सामिद हो चुका है क्योंकि इसके अंदर ट्रेप्टोफेन पाया जाता है जो मांसिक स्वास्त के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदिमंद होता है स्किन से संबंदी समस्या में फायदिमंद चिया के बीज आपके बालों के लिए भी बहुत ही ज़्यादा फायदिमंद होते हैं अगर आपके बाल उमर से पहले ही जड़ रहे हैं उमर से पहले ही तूट रहे हैं सफेद हो रहे हैं या बालों की मजबूती नहीं है तो आप लोग चिया के बीच का सीवन कर सकते है या आपकी बालों की हर तरह की समस्य के लिए बहुती ज़दा फायदिमन होता है डिप्रेशन की समस्य में फायदिमन चिया के बीच आपको डिप्रेशन की समस्य से बाहर निकालने में एक एहम बोमी का निभाते है क्योंकि इसके अंदर इतने सारे अच्छे गुड़ पाये जाते हैं जिसकी वजह से यह आपके दिमाग पर डारेक्ट रियक्शन करता है और आप लोगों के दिमाग के नसों को रेलेक्स करता है ठंडा करता है जिसकी वजह से आप लोग अपने दिमाग पर अच्छी तरह से पाते हैं और डिप्रेशन से अच्छे तरह से बाहर निकल पाते हैं इसके अलावा हमने डिप्रेशन के ओपर फुल डेडिकेटिड वीडियो फुल नॉलिज के साथ दे रखी है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वो वीडियो आप लोग जरूर देखे है या आपके छोटे बच्चे पढ़ाई पर अच्छी तरह से फोकस नहीं कर पाते हैं या आपको याद किया हुआ याद नहीं रहता है लंबे समय तक या और भी दिमाग से संबंदित जो भी समस्याय हैं उन चीजों से छुटकारा पाने के लिए आप लोग चिया के बीच खरीदमें चाते हैं तो हमने डिस्क्रिप्शन में बैस्ट बाय लिंक दिया है आप लोग वहाँ पर भी जाकर चिया की बीच को खरीद सकते हैं चीजों के बीच के नुक्सान के बारे में अधिक मात्र में फाइबर होता है अगर आप लोग इसका सेवन ज्यादा मात्र में करते हैं तो आप लोगों को पेट से संबंदी समस्यां जैसे कि पेट में दर्द या पेट फूलने की समस्यां हो सकती है अगर आपके स्किन सेंसिटिव है और जल्दी जल्दी उसमें बदलावाने लगते है या थोड़ा सा मोसम बदलते ही आपके शेरिल में एलर्जी या अगर आप लोग किसी भी चीज का जादा मात्रमें सेवन करते हैं तो उसके नुकसान आपको ही होगा इसलिए आप लोग इसका नियंत्रित मात्रम ही सेवन करें दोस्तो वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक करें और अपने फ्रेंड सर्कल में इंस्टा वाट्सेप फेस्जूप पर हर जगा जरूर शेयर करें अपने कमेंट में हमें जरूर बताएं कि आपको सबसे अच्छा फायदा कौन से लगा हम हारे का कमेंट पढ़ते हैं और आपका कमेंट हमारे लिए एक वैल्यू एड करता है हेल्थ, फिटनेस और लाइफस्टाइल से जुड़ी हुई जानकारी के लिए देखते रहे हेल्थ टिप्स ग्यान